नमस्कार मेरा नाम है देवान शुतिवारी और आप देख रहे हैं लाइव उत्राखण उत्राखण में मानसून ने अपनी शुरुवाती दस्तक दे दी है मानसून के आ जाने से लोगों को जहां भीशर्द गर्मी से राहत मिली है तो वहीं पहाड़ी शेत्रों में आपदा होने की संभावनाएं बे बढ़ी ही आई रेखते हैं खास के पूट उत्राखण में तीन तारीक से मानसून दस्तक देने वाला है और प्रदेश में मौसम विभाग से भारी से भारी बारिश का लट भी जारी कर दिया गया है ऐसे में जहां अभी तक प्रिमानसून की बारिश ने सरकार के दावों की पोल खोल दी है तो वहीं तीन तारीक से मानसून की बारिश से हालाद बिगड़ने वाले हैं मौसम वे भाग के निदेशक विक्रम सिंग का कहना है कि तीन तारीक से प्रदेश में मांसून दस्तक देने वाला है और दस तारीक तक उत्तरा खड में लगातार बारिश देखने को मिलेगी इसके अलावा उन्होंने कहा कि तीन से लेकर पांस तरीक तक भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है खासकर कुमाओं के जिले नैनी ताल, उदम सिंग नगर और अलमोडा में भारी बारिश होने की संभावना जताई गई वहीं दूसरी तरफ प्रदेश में इस समय चार धाम यात्रा भी चल लही है और हेमकुंट साहिब में भी श्रद्धालूओं का ताता लगा हुआ है ऐसे में कहीं न कहीं प्रदेश में मानसून आने से चार धाम की यात्रा प्रभावित हो सकती है यहां यात्रियों को भारी परिशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है आपको बता दे कि उत्राखंड जैसा पहाड़ी प्रदेश आपदा की द्रिस्ट इसे बेहत समवेदन शील है हर साल बादल फटने और बूस कलन जैसी घटनाएं होना उत्राखड में अब आम हो चला है हलाकि सरकार मानसून से पहले हमेशा ही बाड़ बूस कलन जैसे हालातों से निपटने का दावा करती है लेकिन मानसून आने के बाद सरकार के सभी दावे धरे के धरे रह जाते हैं जरूत होती हैं फंडिंग की जरूत होती है तो सभी जिलों को फंडिंग कर दी कही है बारिश है वो होगी बिल्कुल होगी लाइट से मोडरेट रहन जो आपको बिल्कुल जो देव भूमी उत्राखंड से जोड़ी बाकी खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं लाइव उत्राखंड खबरे उत्राखंड के